Hello students, Competition Community के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज जो हम इतिहास के प्रश्नों की चर्चा करेंगे वह आधुनिक भारत के प्रश्न होंगे और यह जो सीरीज़ हम चला रहे हैं वो si sub inspector परीक्षा के लिए है और पिछले जो एग्ज़ाम में आए हैं उन्हीं प्रश्नों का हम अध्ययन कर रहे हैं जो एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और आगे पूछे जाने की भी संभावना दिखती है। आज का हमारा पहला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना कब हुई? इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो आज के वर्तमान टाइम में भी आप देखते हैं उसकी स्थापना का वर्ष पूछा है अठारह सौ पचासी, अठारह सौ छियासी, अठारह सौ सत्तासी या अठारह अट्ठासी, एटीन एट्टी एट। तो यहाँ पर जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस बना वह बना था आपका अठारह सौ पचासी में। अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस स्थान पर हुई उसे भी आपको पूछा जा सकता है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में, अठारह सौ पचासी में गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में इसकी स्थापना हुई थी। और ये कॉलेज पड़ेगा आपका बॉम्बे में, बॉम्बे में, ठीक है, बॉम्बे में इसकी स्थापना हुई। उस समय, उस समय इसके जो अध्यक्ष बने थे, इसके जो अध्यक्ष बने थे उनका नाम था डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमकेश चंद्र बनर्जी। जो पहले अध्यक्ष बने थे आपके अठारह सौ पचासी के समय, अठारह सौ पचासी के समय उनका नाम था व्योमेश, व्योमेश चंद्र बनर्जी। व्योमेश चंद्र बनर्जी यहाँ पर अध्यक्ष बने थे, व्योमेश चंद्र बनर्जी। इसके अलावा भी अन्य जो वर्षों में जो अध्यक्ष बने थे लगातार अठारह सौ पचासी, छियासी, सत्तासी, अट्ठासी, उसे भी थोड़ा हम देख लेते हैं कि यहाँ पर अध्यक्ष कौन-कौन बने। तो यहाँ पर अठारह सौ पचासी में व्योमेश चंद्र बनर्जी आपके अध्यक्ष बने, यहाँ पर बनर्जी। उसके बाद अगले वर्ष अठारह सौ छियासी में कलकत्ता में अधिवेशन हुआ। पहला अधिवेशन आप याद रखिएगा, सबसे पहला अधिवेशन आपका बॉम्बे में, ये बॉम्बे में हुआ है, बॉम्बे में। दूसरा जो कलकत्ता में अधिवेशन हुआ आपका अठारह सौ छियासी में, यहाँ पर आपके अध्यक्ष बने जिनका नाम था दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी अध्यक्ष बने। फिर आगे चलकर अठारह सौ छियासी के बाद, अठारह सौ छियासी के बाद अठारह सौ सत्तासी के समय में यहाँ मद्रास में एक अधिवेशन हुआ कांग्रेस का, और मद्रास के अधिवेशन में बदरुद्दीन तैयब जी अध्यक्ष बने। बदरुद्दीन, बदरुद्दीन तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी, ठीक है, बदरुद्दीन तैयब जी। और अठारह सौ अट्ठासी में जो प्रेसिडेंट बने इलाहाबाद में, इलाहाबाद में अधिवेशन हुआ था और इनको हम जानेंगे प्रथम यूरोपीय के नाम से। ये एक अंग्रेज थे जिनका नाम था जॉर्ज यूले। इलाहाबाद में जो अध्यक्षता की थी उनका नाम था जॉर्ज यूले, जॉर्ज यूले, ठीक है। तो आप कंटिन्यू में तीन जरूर याद रखिएगा, एक है बनर्जी, बनर्जी, नौरोजी और तैयब जी। बनर्जी, नौरोजी, तैयब जी, पचासी, छियासी, सत्तासी, eighty five, eighty six, eighty seven, Banerjee, Naoroji, Tyabji, तीनों के नाम आप याद रखिएगा। कोशिश की जाएगी एग्जामिनर की कि आपको ये जोड़ी बनाओ में आपको दे देगा कि इसे आप मैच द फॉलोइंग में पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन, 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय गवर्नर जनरल कौन थे? तो यहाँ पर आप देखिए Lord Linlithgow, Lord Wellesley, Lord Dufferin या लॉर्ड सेलिसबरी, लॉर्ड सेलिसबरी। तो यहाँ पर जैसे मैंने बताया था पिछले क्वेश्चन में कि 1885 जब कांग्रेस बना, कांग्रेस बना तो उस समय, उस समय आपका जो अध्यक्ष बने उनका नाम था डब्ल्यू सी बनर्जी। अब वहां पर पूछ रहे कि तत्कालीन आपके गवर्नर जनरल कौन थे, तो आप बताएंगे यहाँ पर जो आपके गवर्नर जनरल थे उनका नाम था लॉर्ड डफरिन, लॉर्ड डफरिन। तो लॉर्ड डफरिन को एक व्यक्ति ने सलाह दी थी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कीजिए, उनका नाम था एओ ह्यूम। यानी आपको पूछेगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की, तो आप बताएंगे A O Hume, Allan Octavian Hume, Allan Octavian Hume इनका पूरा नाम है। अब यहाँ पर बोला जाता है कि यहाँ पर एक सेफ्टी वॉल की थ्योरी यहाँ पर काम की थी, जिसे बोलते हैं हम लोग सेफ्टी वॉल का सिद्धांत। सेफ्टी वॉल्व के सिद्धांत के तहत इस कांग्रेस को बनाया गया। अब ये सेफ्टी वॉल का सिद्धांत क्या है थोड़ा सा समझ लीजिए। सेफ्टी वॉल की थ्योरी यानी जैसे प्रेशर कुकर में, प्रेशर कुकर में आपका सेफ्टी एक वॉल लगा रहता है, तो प्रेशर कुकर क्या होता है, जब भी अगर आपका खाना पकता है तो उसमें एक आवाज़ आती है, एक सीटी, एक भाप जब ऊपर आती है तो सीटी बजती है। तो सीटी जैसे बजती है तो आपको पता चल जाता है खाना पक गया। वैसी ही सेफ्टी वॉल की थ्योरी, इस सेफ्टी वॉल की थ्योरी में अंग्रेजों ने दिमाग लगाया, ये जो भारतीयों का आक्रोश है, क्योंकि अठारह सत्तावन के विद्रोह के बाद जो अंग्रेज बहुत ज़्यादा डर गए थे, उन्होंने सोचा कि एक जो भारतीयों का विद्रोह को यानी दबाने के लिए या बोलना चाहिए कंट्रोल करने के लिए एक ऐसा सेफ्टी वॉल बनाना चाहिए, एक संस्था बनानी चाहिए जो इनके आक्रोश को संभाल सके और कहीं ना कहीं अंग्रेजों को उस संस्था से हमें जानकारी भी हो जाए। तो उसी संस्था को बनाया गया इसी सेफ्टी वॉल की थ्योरी के तहत, वो संस्था थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। और भारतीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के पीछे का उद्देश्य यही था कि अंग्रेज जो है भारतीयों के विद्रोह को संभाल सके और समय रहते उनको जानकारी हो जाए। तो यहाँ पर जो आपके लॉर्ड डफरिन थे, लॉर्ड डफरिन को सलाह दी थी एओ ह्यूम ने, और एओ ह्यूम के ने ही क्या की, कांग्रेस की स्थापना की। जब आपका पहला अधिवेशन हुआ था अठारह में, तो उस समय जो कांग्रेस के सदस्य थे, आपको एक और क्वेश्चन पूछ सकता है कांग्रेस के कितने सदस्य शामिल थे, तो आप बताएंगे बहत्तर सदस्य उस समय शामिल थे, बहत्तर सदस्य उस समय थे कांग्रेस के पहले अधिवेशन में, जो गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में हुआ था बॉम्बे में। अगला क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? मुस्लिम अध्यक्ष, जैसे याद कीजिए मैंने बताया अठारह में किसका नाम बताया मैंने, याद कीजिए आप, W C Banerjee, W C Banerjee, ठीक है। अठारह सौ छियासी में देखिए, अठारह सौ छियासी में कौन बने थे बनर्जी के बाद? आपके नौरोजी बने, नौरोजी, दादा भाई नौरोजी। हाँ, तो दादा भाई नौरोजी के बारे में पूछेगा तो प्रथम फारसी अध्यक्ष पूछेगा, ठीक है, प्रथम फारसी अध्यक्ष, प्रथम आप फारसी अध्यक्ष पूछेगा तो नौरोजी बताएंगे। उसके बाद हम लिखे थे अठारह सौ सत्तासी में तैयब जी, तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी। तो तैयब जी जो हैं पहले मुस्लिम अध्यक्ष हुए थे एक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के, तो उस चीज़ को याद रखिएगा। तो बदरुद्दीन तैयब जी आपका करेक्ट आंसर होगा, जो आपके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले क्या बने, मुस्लिम अध्यक्ष बने, मुस्लिम अध्यक्ष बने। वैसे ही अबुल कलाम आज़ाद का जो नाम देख रहे हैं ये आपके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे लंबे कार्यकाल के अध्यक्ष बने थे, उस चीज़ को भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, कांग्रेस की प्रथम महिला, भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? इसको थोड़ा सा क्वेश्चन को ध्यान से समझिए। एक है कांग्रेस की महिला अध्यक्ष पूछेगा आपको, कांग्रेस की महिला अध्यक्ष कौन थी, पहली पहली महिला अध्यक्ष। और दूसरा क्वेश्चन जो है ये पूछा है कि प्रथम भारतीय महिला, तो अगर आपको पूछे कांग्रेस की, कांग्रेस की प्रथम, कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन है, तो आप बताएंगे Annie Besant, Annie Besant. Annie Besant ने कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी 1917 में, 1970 में, और ये कहाँ की थी, कलकत्ता में, कलकत्ता में, कलकत्ता के, कलकत्ता के 1917 के अधिवेशन की अध्यक्षता एनी बेसेंट के द्वारा की गई और यही थी कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष। बट अभी का जो क्वेश्चन है वो बोला है भारतीय महिला अध्यक्ष, तो भारतीय महिला अध्यक्ष जो है उनका नाम है सरोजिनी नायडू। सरोजिनी नायडू ने कांग्रेस की अध्यक्षता की थी वर्ष 1925 में, वर्ष 1925 में। याद रखिएगा, प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष पूछेगा तो आप बताएंगे क्या, सरोजिनी नायडू, और प्रथम महिला अध्यक्ष केवल पूछेगा तब बताएंगे एनी बेसेंट। थोड़ा सा क्वेश्चन आपको ध्यान देना होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने कहा कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं उसे लेकर रहूंगा? एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी बहुत फेमस, जिन्होंने कहीं ना कहीं महाराष्ट्र में ये स्वतंत्रता संग्राम को पूरा, आ, पूरे पूरे हर जगह तक फैलाया था इन्होंने, ठीक है। तो यहाँ पर उन्होंने कहा था एक वर्ड, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं उसे लेकर रहूंगा। तो बनारस के अधिवेशन 1905 में, कलकत्ता के अधिवेशन 1906 में, सूरत अधिवेशन 1907 या लखनऊ अधिवेशन उन्नीस सौ सोलह, उन्नीस सौ सोलह। तो आपका करेक्ट आंसर है लखनऊ का अधिवेशन 1916। 1916 में ही बाल गंगाधर तिलक ने कहा कि जन्म सिद्ध अधिकार है क्या, स्वराज, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। याद रखिएगा इसी 1916 के अधिवेशन में, इसी 1916 के अधिवेशन में जब आपके अंबिका चरण मजूमदार, याद रखिएगा अध्यक्ष का नाम भी आपको पूछता है कि कौन थे, तो अंबिका चरण मजूमदार, मजूमदार के समय यह अधिवेशन हुआ लखनऊ में, कांग्रेस का अधिवेशन हुआ लखनऊ में। और यही आपका गरम दल, गरम दल और नरम दल जो दो भाग में डिवाइड हो गया था, दो पार्ट में टूट गया था, उसका विलय हुआ, विलय हुआ कहां पर? कहां पर? लखनऊ में। इसी कारण से कई बार इसे लखनऊ समझौता भी कहा जाता है, लखनऊ समझौता, लखनऊ समझौता। और लखनऊ समझौता में क्या हुआ कि गरम दल और नरम दल जो दो पार्ट में टूटा हुआ था, वह गरम दल और नरम दल क्या हो गया, उसका विलय हो गया। और विलय हुआ वो कब? 1916 में। और याद रखिएगा, और ऊपर का ऑप्शन भी देखिए, सूरत अधिवेशन, सूरत अधिवेशन जो 1907 में हुआ, यही आपका गरम दल और नरम दल दो पार्ट में टूट गया था, दो पार्ट में विभाजित हुआ था। कौन से अधिवेशन में? सूरत स्प्लिट या सूरत विभाजन के नाम से जानते हैं। 1907 में इसका विभाजन हुआ और 1916 में क्या हुआ, गरम दल और नरम दल क्या हो गए, मिल गए। किसने कहा था कांग्रेस के पतन के लिए लड़खड़ा रही है और मेरी सबसे बड़ी अभिलाषा है जब तक मैं भारत में हूँ कांग्रेस की शांतिपूर्ण समाप्ति में सहयोग करता रहूंगा। Lord Hamilton, Lord Curzon, Lord Dufferin, Lord Minto, Lord Minto. तो यहाँ पर, यहाँ पर ये उस समय की बात है जब अंग्रेज भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से डर चुके थे बहुत ज़्यादा। यहाँ पर एक बोलना चाहिए, जब 1885 में आपका कांग्रेस बना तो एक दबाव की स्थिति अंग्रेजों के ऊपर निर्मित हो गई थी, क्योंकि हिंदू मुस्लिम दोनों एक साथ मिलकर इस आंदोलन को, इस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को आगे भी लेकर चल रहे थे। बट यहाँ पर अंग्रेज, अंग्रेज एक अधिकारी है जो चाहता था कि कभी भी आप, कभी भी कांग्रेस आगे ना बढ़े और कांग्रेस जल्दी से जल्दी क्या हो जाए, समाप्त हो जाए। तो वो अधिकारी थे, या बोलना चाहिए जो वायसराय थे, उनका नाम था Lord, Lord Curzon, Lord Curzon, उनका नाम है लॉर्ड कर्जन। तो आपका करेक्ट आंसर होगा लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन ने ही, लॉर्ड कर्जन ने ही भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को तोड़ने के लिए, तोड़ने के लिए हिंदू और मुस्लिम दो धर्मों को क्या किया, बांट दिया था। और इनकी ही नीति थी जिसको हम जानते हैं, क्या बोलेंगे नीति को, फूट डालो, फूट डालो और राज करो, फूट डालो और राज करो। और इसी फूट डालो और राज करो की नीति के तहत इन्होंने क्या किया था, बंगाल का विभाजन भी किया था। याद रखिएगा, बंगाल का विभाजन भी इन्होंने किया था, बंगाल का विभाजन किया था। तो लॉर्ड कर्जन जो है उन्होंने बहुत सारे कार्य किए थे। आपका आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की भी स्थापना लॉर्ड कर्जन के द्वारा ही की गई थी। और जो लॉर्ड डफरिन है वो क्या थे, लॉर्ड डफरिन के समय में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई, उस चीज़ को याद रखिएगा। तो तत्कालीन वायसराय कांग्रेस के टाइम में लॉर्ड डफरिन, और जब ये जो सेंटेंस कहा गया, वाक्य कहा गया, वो किनके द्वारा? लॉर्ड कर्जन के द्वारा कहा गया। इस चीज को आप याद रखिएगा। जनगण मन पहली बार किस अवसर पर गाया गया था? जनगण मन पहली बार कब गाया गया था, ये आपका प्रश्न है। तो जनगण मन के पहले अभी हमने देखा था वंदे मातरम। तो वंदे मातरम जो है, वंदे मातरम गीत अठारह सौ छियानवे में गाया जा चुका था और आगे चलकर रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा जनगण मन गाया गया। और ये समय था दिल्ली दरबार का। दिल्ली दरबार का जब मैंने बताया, जॉर्ज पंचम आपके भारत में आए थे, जॉर्ज पंचम के आने की खुशी में दिल्ली दरबार रखा गया। और जब दिल्ली दरबार रखा गया तो दिल्ली दरबार जब रखा गया तो उसी समय कांग्रेस के अधिवेशन में जनगण मन गाया गया था। जनगण मन कहीं ना कहीं अंग्रेजों के लिए गाया गया। और वो टाइम था कांग्रेस का अधिवेशन का, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था 1911 का, और इसी समय दिल्ली दरबार भी हुआ था। तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने वर्ष 1911 में क्या गीत गाया था? जनगण मन गाया था। और इसी समय पर दो तीन चीज़ें हुई थी। क्या क्या बना था आपका? गेटवे ऑफ इंडिया बना था, दिल्ली आपका बंगाल का विभाजन भी रद्द कर दिया गया था, दिल्ली को राजधानी भी बनाई गई थी। ये उस समय का टाइम है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे भारतीय अशांति का जनक कहा जाता है? भारतीय अशांति का जनक लोकमान्य तिलक, लोकमान्य तिलक बांग, बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है। बाल गंगाधर तिलक जिन्हें लोकमान्य की उपाधि मिली है, उन्हें ही अशांति का जनक कहा जाता है। तो ये कौन है आपके? बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक। अगला क्वेश्चन, मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब किया गया? मुजफ्फरपुर कांड के नाम से एक फेमस है, जहां पर इस समय एक अंग्रेज अधिकारी किंग्सफोर्ड के ऊपर बम फेंक दिया गया था, जिसे मुजफ्फरपुर कांड के नाम से भी हम लोग जानते हैं। और यह हुआ था वर्ष 1908 में। वर्ष 1908 में यह इन किंग्सफोर्ड जो जज थे उन्हें मारने का प्रयास किया था। अगला प्रश्न, मुजफ्फरपुर बम कांड 1908 में इनमें से किसका संबंध था? तो देखिए, मुजफ्फरपुर बम कांड जो हुआ, मैंने बताया जज जो है, एक जज जो है जिनका नाम था किंग्सफोर्ड, किंग्सफोर्ड नाम के जो जज थे उन पर बम फेंका गया। बट ये जो जज थे, जज थे वो क्या हो गए थे, बच गए थे। इनके जगह एक महिला थी जिनका नाम है कैनेडी, उनकी हत्या हो गई थी, वो हम मारी गई थी। तो यहाँ किंग्सफोर्ड जज पर दो लोगों ने बम फेंका था। एक का नाम था प्रफुल्ल चाकी, प्रफुल्ल चाकी, प्रफुल्ल चाकी, और दूसरे का नाम था यहाँ पर क्रांतिकारी का जिसका नाम है खुदीराम बोस, खुदीराम बोस, खुदीराम बोस, जिन्होंने इन पर बम फेंका था। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? प्रफुल्ल चाकी। प्रफुल्ल चाकी ने क्या किया था? इन पर बम फेंका था। साथ ही साथ जब प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस को गिरफ्तार किया गया तो यहाँ पर प्रफुल्ल चाकी जो है इन्होंने क्या कर लिया, आत्महत्या कर ली थी। और खुदीराम बोस को बहुत ही कम उम्र के एक क्रांतिकारी हुए जिनको फांसी की सजा दी गई थी, फांसी की सजा दी गई थी। और इनका संबंध किनसे है? मुजफ्फरपुर बम कांड से।
किस वर्ष हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन या बोला जाए एचआरए की स्थापना की गई, एचआरए की स्थापना की गई। तो एचआरए की स्थापना हुई थी वर्ष 1924 में, वर्ष 1924 में। और इनके जो संस्थापक हुए, इनके जो संस्थापक हुए उनका नाम था सचिंद्र नाथ सान्याल। तो संस्थापक का नाम याद रखिए, इनके संस्थापक जो है सचिंद्र नाथ सान्याल, सान्याल। इन्होंने, इन्होंने हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना की और आगे चलकर इन्हीं के जो सदस्य हुए थे उन्होंने ही क्या किया था, काकोरी षड्यंत्र किया था। काकोरी ट्रेन को लूटने के लिए षड्यंत्र किया था। काकोरी कॉन्स्पिरेसी के नाम से हम जानते हैं। इन्हीं के जो सदस्य होंगे वो क्या करेंगे, काकोरी षड्यंत्र करेंगे। क्लियर है? तो क्या संस्थापक सदस्य कौन है आपके, सचिंद्र नाथ सान्याल। अब इसमें अगर आप सदस्य में देखेंगे तो आपके जैसे चंद्रशेखर आजाद हैं, विपिन चंद्र पाल हैं, ये सब सदस्य में आते हैं, बट संस्थापक में सचिंद्र नाथ सान्याल थे जिन्होंने इसकी स्थापना की थी। अब एक और क्वेश्चन है आपका, ये नाम आपको कंफ्यूजन करेगा बार बार, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन, इसे बोला जाएगा एच एस आर ए। वह पिछला वाला जो देखा था हमने एच आर ए था और ये है एच एस आर ए, जिसमें एक वर्ड जुड़ा है सोशलिस्ट, सोशलिस्ट वर्ड जुड़ा है। अब ये संगठन कब बना, तो ये संगठन बना आपका वर्ष 1928 में, वर्ष 1928 में इस संगठन को बनाया गया। और इसके जो, इसके जो संस्थापक हुए उनका नाम था चंद्रशेखर आजाद, चंद्रशेखर आजाद। और अगर आपको पूछा जाए कि एच आर ए में सोशलिस्ट वर्ड, सोशलिस्ट वर्ड या समाजवाद शब्द किसने जोड़ा था, तब आप बताएंगे भगत सिंह ने, भगत सिंह ने ये सोशलिस्ट वर्ड जोड़ा था और इस नाम को थोड़ा सा चेंज किया था। आगे चलकर इन्हीं के सदस्यों के द्वारा, इन्हीं के सदस्यों के द्वारा असेंबली कांड होगा वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में, उन्नीस सौ उनतीस में, जहां पर क्या किया जाएगा, केंद्रीय, केंद्रीय असेंबली में, केंद्रीय विधानमंडल में, विधानमंडल में बम फेंका जाएगा, केंद्रीय विधानमंडल में बम फेंका जाएगा। साथ ही साथ, साथ ही साथ यहां पर भगत सिंह और चंद्रशेखर आजाद ने आपके लाला लाजपत राय का, लाला लाजपत राय की क्योंकि मृत्यु हो गई थी अंग्रेजों के लाठी पड़ने से, तो लाला लाजपत राय की मौत का बदला लेने के लिए इन्होंने सॉन्डर्स की हत्या की थी। सॉन्डर्स एक अंग्रेज अधिकारी है, सॉन्डर्स की हत्या करने का प्रयास किया था, सॉन्डर्स की हत्या करने का प्रयास भी इन्होंने किया था, जिसके बाद आगे चलकर इसी प्रयास या इसी, इसी दौरान इनको क्या किया गया था, गिरफ्तार भी किया गया। और गिरफ्तार करने के बाद 23 मार्च 1931 को, गिरफ्तार करने के बाद 23 मार्च, 23 मार्च 1931 को तीन लोगों को फांसी की सजा दी गई। एक थे भगत सिंह, भगत सिंह, राजगुरु, राजगुरु और तीसरे थे सुखदेव, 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 सुखदेव। तो तीन लोगों को यहाँ पर फांसी की सजा दी गई थी। वह दिन था ट्वेंटी थर्ड मार्च, तेईस मार्च 1931, जिस दिन चंद्रशेखर आजाद, चंद्रशेखर आजाद तो कहीं ना कहीं यहाँ पर तीन लोगों में नहीं थे, बट भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव यहाँ पर ये तीन लोग थे जिन्हें फांसी की सजा दी गई। और चंद्रशेखर आजाद जो है आज़ाद रहना पसंद किए और इन्होंने अपनी ही खुद अपनी बंदूक से अपने आप को गोली मार ली थी। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसने गदर पार्टी का गठन किया? गदर पार्टी का गठन किसने किया? गदर पार्टी जो है भारत के बाहर, भारत के बाहर जो आपके राष्ट्रीय आंदोलन चल रहे थे, भारत के राष्ट्रीय आंदोलन यानी स्वतंत्रता का जो आंदोलन है भारत के बाहर भी अलग-अलग क्षेत्रों में चल रहा था। तो भारत के बाहर यहाँ पर लाला हरदयाल जो है, लाला हरदयाल, उन्होंने गदर पार्टी को बनाया था, गदर पार्टी को बनाया था। और ये वर्ष था 1930 का एक टाइम था। 1930 में इन्होंने क्या किया, गदर पार्टी को बनाया और ये बना था, जगह था San Francisco America, San Francisco America में इसका गठन किया गया। सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में, अमेरिका में इसका गठन किया गया था। और पार्टी थी क्या, गदर पार्टी। और इसका गठन करने वाले कौन, लाला हरदयाल, लाला हरदयाल। भारतीय क्रांति की जननी किसे कहा गया? भारतीय क्रांति की जननी Annie Besant, Wadekar, Sarojini Naidu, madam Bhikaji Cama, madam Bhikaji Cama. तो यहाँ पर देखिए पिछले क्वेश्चन फिर रिवाइज कर लेते हैं। एनी बेसेंट जो है आपकी कौन थी? भारत की, भारत की पहली महिला कांग्रेस अध्यक्ष, पहली महिला कांग्रेस अध्यक्ष। साथ ही साथ जो सरोजिनी नायडू है वो क्या थी? भारतीय महिला, भारतीय महिला कांग्रेस के अध्यक्ष, है ना, भारतीय महिला कांग्रेस के अध्यक्ष सरोजिनी नायडू और एनी बेसेंट। साथ ही साथ जो मैडम भीकाजी कामा जो है उन्हें हम कहेंगे भारतीय क्रांति की जननी, भारतीय क्रांति की जननी, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। अब मैडम भीकाजी कामा का नाम एक और चीज के लिए आपको पूछा जाएगा। इन्होंने वर्ष 1907 में, वर्ष 1907 में पहली बार जर्मनी के, जर्मनी के स्टुटगार्ट में, जर्मनी के स्टुटगार्ट में तिरंगा झंडा फहराया था, तिरंगा झंडा फहराया था, ठीक है। तो इस चीज को याद रखिएगा, वर्ष 1907 में जर्मनी के, जर्मनी के, जर्मनी के स्टुटगार्ट में, स्टुटगार्ट में यहाँ पर मैडम भीकाजी कामा ने झंडा फहराया था, तिरंगा झंडा फहराया था। इस क्वेश्चन को भी पूछा जाता है। तो भारतीय क्रांति की जननी कौन हुई? मैडम भीकाजी कामा हुई। कामागाटा मारू क्या था? कामागाटा मारू एक जहाज था, एक जहाज था। पहली चीज, कामागाटा मारू एक जहाज था। अब हुआ क्या था? कामागाटा मारू क्या है, उस समय एक छोटी सी घटना हुई थी और ये टाइम है आपका वर्ष 1914 का। वर्ष 1914 का समय है जहां पर एक एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है गुरुदत्त। गुरुदत्त ये गुरुदत्त जो है अपने कुछ साथियों को, करीबन 376 कुछ साथी हुआ करते थे, उनको ये, उनको ये इस कामागाटा मारू नाम के जहाज में बैठाकर कहाँ ले आ रहा था? कनाडा, कनाडा ले आ रहा था। तो कनाडा में, कनाडा में जब ये पहुंचना, पहुंचने की कोशिश किए, पहुंचने की कोशिश किए तो कनाडा की सरकार ने इन्हें प्रवेश करने की, एंटर करने की अनुमति नहीं दी। और ये कोशिश तो और किए कि 2-3 महीना रुके वहाँ पर, ऐसा नहीं कि तुरंत वापस आ गए। मना करने के बाद ये उन्होंने कनाडा की सरकार से गुरुदत्त ने बात करने की कोशिश की, बट इन्हें उतरने नहीं दिया गया। और जब इन्हें उतरने नहीं दिया गया तो ये वापस आए कनाडा से। कनाडा से वापस आने के बाद ये आएंगे बंगाल में, और बंगाल के बजबज में, बजबज में इनका सामना होगा अंग्रेजों के साथ, और अंग्रेज अधिकारी इनको गिरफ्तार करने की कोशिश करेंगे, जिसमें कुछ झड़पें होंगी, मुठभेड़ होगी, जिसमें कुछ लोग घायल भी हो जाते हैं। इसे कामागाटा मारू घटना या इंसिडेंट के नाम से भी जाना जाता है। एक्चुअल में याद रखिएगा कामागाटा मारू क्या है, एक जहाज है, बट आपको बोलेगा कामागाटा मारू घटना क्या है, तो ये घटना यही थी कि जिसमें गुरुदत्त सिंह कहाँ जा रहे थे अपने साथियों के साथ, कनाडा। और कनाडा से जब वापस आ रहे थे तो बजबज में अंग्रेजों के साथ इनका कुछ झड़प भी हुआ था। निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय आंदोलन है जिसमें वंदे मातरम गीत को शीर्षक बनाया गया? वंदे मातरम गीत जो गाया गया था वो मैंने बताया, वंदे मातरम गीत जो बंकिम चंद्र चटर्जी की आनंद मठ से लिया गया था और अठारह सौ छियानवे में इसे कांग्रेस के अधिवेशन में गाया गया था। बट इसे सबसे ज़्यादा कब गाया गया? तो ये सबसे ज़्यादा गाया गया था आपका स्वदेशी आंदोलन के समय। स्वदेशी आंदोलन के समय इसे गाया गया। अब स्वदेशी आंदोलन कब हुआ? स्वदेशी आंदोलन हुआ था लॉर्ड कर्जन के समय में। भारत के जो वायसराय थे लॉर्ड कर्जन, उनके समय में हुआ था। तो लॉर्ड कर्जन के समय में स्वदेशी आंदोलन क्यों हुआ? तो स्वदेशी आंदोलन हुआ था क्योंकि लॉर्ड कर्जन ने क्या किया था, बंगाल का विभाजन कर दिया था। बंगाल का विभाजन किया। बंगाल का विभाजन होने के बाद आपको देखने मिला कि पूर्वी बंगाल आप देख सकते हैं, ईस्ट बंगाल, पूर्वी बंगाल, और वर्तमान में जो पश्चिम बंगाल है या कलकत्ता का जो क्षेत्र है पश्चिम बंगाल, वह बना, वह बना। तो यहाँ पर पूर्वी बंगाल और पश्चिम बंगाल में क्या किया गया, बंगाल को दो पार्ट में डिवाइड किया गया और यह डिवाइड हुआ था उस समय 16 अक्टूबर 1905 की बात है। 16 अक्टूबर 1905 को जैसे ही बंगाल विभाजन की घोषणा की गई थी, बंगाल विभाजन की घोषणा की गई थी, इसकी जानकारी लोगों को हो गई और लोगों ने यहाँ पर स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत की, जिसमें वंदे मातरम के गीत प्रमुख रूप से गाए गए। इस स्वदेशी आंदोलन में लोग जो हैं अपने ही बनाए गए चीज़ों का प्रयोग करेंगे, साथ ही साथ विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना, विदेशी जो वस्तु हैं उसका बहिष्कार करना प्रमुख था और स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग करना यहाँ का इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था। क्लियर है? अच्छा, साथ ही साथ एक दो चीज़ों को और देख लीजिए। ये जो चंपारण सत्याग्रह है, चंपारण सत्याग्रह कब होगा? ये होगा आपका 1970 में, 1970 में। रोलेट एक्ट कानून जो आया था, रोलेट एक्ट जो कानून आया था वह 1919 में आया था, जिसके विरोध में कहीं ना कहीं जलियांवाला बाग हत्याकांड होगा। असहयोग आंदोलन की शुरुआत होगी वर्ष 1920 में, वर्ष 1920 में, जिसको हम लोग आगे देखेंगे कि असहयोग आंदोलन की शुरुआत कैसी हुई और क्या इसके कारण भी बने। नरम दल और गरम दल, गरम दल के रूप में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन कब हुआ? तो नरम दल और गरम दल का विलय के बारे में हम डिस्कस किए थे, तो मैंने बताया था कि इसका विलय जो हुआ था 1916 में हुआ था, 1916 में। और जो आपका नरम दल और गरम दल दो पार्ट में टूट गया था, वो टूटा था आपका सूरत में, और सूरत विभाजन के नाम से भी जानते हैं इसे, और ये हुआ था कब? 1907 में, 1907 में। तो ये विभाजन का कारण क्यों बना? कारण ये था विभाजन का कि यहाँ पर जो गरम दल के नेता हैं जैसे बाल गंगाधर तिलक, ये चाहते थे कि हमारे ही बीच का कोई व्यक्ति क्या बने, अध्यक्ष बने, और बार-बार नरम दल वाले इस प्रयास में लगे रहते थे कि हमारे स-, हमारे बीच के समूह का यहाँ पर जो व्यक्ति है वही अध्यक्ष बने, और गरम दल के व्यक्तियों को यहाँ अध्यक्ष बनने नहीं दिया जा रहा था। तो इस समय, इस समय जब रास बिहारी घोष यहाँ पर जो अध्यक्षता कर रहे थे, रास बिहारी घोष यहाँ पर अध्यक्षता कर रहे थे, तो इनके समय में ही, अध्यक्षता करने के समय में ही क्या होगा, कांग्रेस का, कांग्रेस का विभाजन हो जाएगा, जिसे हम लोग सूरत विभाजन या सूरत स्प्लिट के नाम से भी जानते हैं, सूरत स्प्लिट के नाम से भी जानते हैं। और याद रखिएगा यही विभाजन आगे चलकर क्या हो जाएगा, 1916 में कांग्रेस का विलय भी हो जाएगा। ठीक है, ये दोनों चीज को आपको याद रखना है। मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष था जिनका नाम है आगा खां। आगा खां। मुस्लिम लीग का गठन आपका हुआ था 1906 में। 1906 में मुस्लिम लीग का गठन हुआ था। गठन होने के कारण आप बता दूं तो 1905 में जो बंगाल विभाजन हुआ, जिसमें एक तरफ हिंदुओं को रख दिया गया था और एक तरफ जहां मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र था पूर्वी बंगाल, उसे रख दिया गया था। तो उसी बांग्लादेश में, बांग्लादेश के ढाका में, बांग्लादेश के ढाका में, ढाका में यहाँ पर सलीमुल्ला खां, सलीमुल्ला खां और आगा खां के द्वारा, आगा खां के द्वारा मुस्लिम लीग का, मुस्लिम लीग का गठन किया गया था। कहाँ? ढाका में। निम्नलिखित में से किसने मित्र मेला संघ को शुरू किया? मित्र मेला संघ को शुरुआत करने वाले कौन है? तो यहाँ पर देखिए, श्यामजी कृष्ण वर्मा, विनायक दामोदर सावरकर, लाला हरदयाल, मोहन सिंह भकाना, सोहन सिंह भकाना। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा विनायक दामोदर सावरकर। विनायक दामोदर सावरकर ने मित्र मेला की शुरुआत की और यही मित्र मेला, यही मित्र मेला आगे चलकर, आगे चलकर जो एक संगठन बनेगा उसे हम जानेंगे अभिनव भारत, अभिनव भारत, अभिनव भारत। तो यही मित्र मेला आगे चल कर क्या बनेगा? अभिनव भारत। तो आपको पूछेगा कि विनायक दामोदर सावरकर ने कौन सा संगठन बनाया था, तो आप बताएंगे मित्र मेला, जो अभिनव भारत का ही पूर्व में नाम था। अभिनव भारत को पहले क्या कहा जाता था? मित्र मेला कहा जाता था, मित्र मेला। अगला क्वेश्चन, वर्ष अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय धर्मों की संसद में किसका नाम जुड़ा हुआ है? तो 1893 में जो आपका धर्म संसद हुआ था उसमें हमारे भारत से कौन गए थे? विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद गए थे। स्वामी विवेकानंद की जयंती को हम लोग राष्ट्रीय युवा दिवस के नाम से 12 जनवरी को मनाते हैं। तो 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में विवेकानंद की जयंती को मनाते हैं, जिन्होंने एक भारतीय राष्ट्रीय बोलना चाहिए आपका जो अंतर्राष्ट्रीय धर्म का जो संसद हुआ अठारह सौ तिरानवे में, उस शिकागो की संसद में बहुत अच्छा एक भाषण भी दिया था। इन्होंने, इन्होंने प्रूफ कर दिया था कि जो वैदिक धर्म, वैदिक धर्म ही आधार है, हर धर्म का आधार क्या है? वैदिक धर्म ही है। इस चीज को वहां पर उन्होंने बताया, क्योंकि जो उस समय ये हो रहा था, जो अंग्रेज थे, अंग्रेज थे अपने धर्म को आगे बढ़ाते जा रहे थे और कहीं ना कहीं जो वैदिक धर्म का, वैदिक, वैदिक धर्म कहीं ना कहीं समाप्त होते जा रहा था, जिसमें उस समय पर स्वामी दयानंद सरस्वती के बारे में भी आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि वेदों की ओर लौटो किसने कहा, तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने बोला कि वेदों की ओर लौटो, और वैसा ही कार्य कहीं ना कहीं स्वामी विवेकानंद भी करेंगे और एक कोशिश करेंगे कि लोग वेदों की तरफ लौटे। एक घटना भी बताता हूं मैं आपको। यहाँ पर एक घटना हुई थी कि शिकागो में जब ये जाते हैं, ये प्रूफ कैसे करते हैं चीज़ों को, है ना, वहाँ पर चीज़ों को देखते हैं। जब संसद हो रही होती है, ये शिकागो में धर्म संसद हो रही होती है, तब वहाँ पर कहीं ना कहीं विवेकानंद से पूछा जाता है कि हम, हम जो देखते हैं कि वैदिक काल या वैदिक जो पुस्तकें हैं आज के टाइम में लोग नहीं पढ़ते हैं और वैदिक धर्म बहुत ही खत्म होने को आ चुका है। तो यहाँ पर एक छोटा सा एग्जाम्पल देंगे, विवेकानंद जी जो है छोटा सा उदाहरण देते हैं, बोलते हैं कि भाई ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर बहुत सारी पुस्तकें रखी हुई हैं, बहुत सारी ग्रंथ रखी हुई हैं, कुरान रखा हुआ है, बाइबल रखी हुई है, और नीचे ये रखा हुआ था आपका ऋग्वेद रखा हुआ था, वेद रखा हुआ था, सबसे नीचे था वेद। अब विवेकानंद क्या करेंगे, वो जो टेबल में बुक रखी हुई थी उसमें से क्या करेंगे, एक पुस्तक को खींच लेते हैं, एक पुस्तक को खींच लेंगे, यानी वो पुस्तक कौन सी थी, ऋग्वेद। ऋग्वेद को निकाल लेंगे और ऋग्वेद को जैसे ही हटाते हैं या उस वेद को हटाते हैं उस पुस्तक को, तो बहुत सारी पुस्तकें गिर जाती हैं। अब यहां पर विवेकानंद ये बताना चाह रहे थे कि देखिए आपका, आपकी जो पुस्तकें हैं, यानी आपकी जो ग्रंथ की पुस्तकें, आपके धर्म की पुस्तकें सबसे ऊपर में थी, बट यहां पर जो ऋग्वेद जो या वेद रखा हुआ था सबसे नीचे, वह इसका आधार बना हुआ है। और यही मैं बताना चाह रहा हूं कि हमारा जो वैदिक धर्म अगर खत्म हो गया तो सभी धर्म समाप्त हो जाएंगे, ये वो बताना चाह रहे थे और उन्होंने वो चीज को करके भी दिखाया। तो ये कहीं ना कहीं जो एक इनकी सोच थी विवेकानंद की, वह यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यही धर्म संसद में इनकी कुछ बातें थी जिसकी लोगों ने सराहना भी की थी, प्रशंसा भी की थी।
अगला और लास्ट क्वेश्चन, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी? यानी जो राम मोहन राय एक्चुअल में नाम था, उनको राजा का टाइटल किसने दिया? तो राजा का टाइटल दिया था यहाँ पर अकबर द्वितीय ने। अकबर सेकंड जो उत्तर मुगल काल के शासक थे अकबर द्वितीय, उन्होंने इन्हें राजा का टाइटल दिया था, राजा का टाइटल दिया था। एक और चीज याद रखिएगा, राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय और विलियम बेंटिक, विलियम बेंटिक दोनों ने मिलकर सती प्रथा का भी दमन किया था। सती प्रथा को समाप्त करना का काम, सती सिस्टम जो चल रहा था, सती प्रथा को समाप्त करने का श्रेय लॉर्ड विलियम बेंटिक और राजा राम मोहन राय को ही जाता है। क्लियर है? इसी के साथ आज की जो क्लास है उसे हम समाप्त करते हैं। और इसी प्रकार से आप क्या कीजिए, अन्य प्रश्नों का भी अध्ययन कीजिए। इसके अलावा भी और कुछ प्रश्न हैं उसे आप देखते रहिए, टॉपिक को पढ़ते रहिए, रिवाइज भी करते रहिए। और ये एग्जाम के आए हुए प्रश्न ही हैं जो आपको हेल्पफुल होंगे। तो इसी के साथ मैं वीडियो समाप्त करता हूं। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।